Hi students, OSN Academy welcome all my dear students for the UGC NET new batch. और जैसा आपको पता है ये हमारा बहुत स्पेशल बैच है। क्यों? क्योंकि ये बाइलिंगुअल होने वाला है। इसमें इंग्लिश हिंदी में हम पढ़ाने वाले हैं उन बहुत सारे हज़ारों बच्चों के लिए जिनके लिए UGC net English literature में क्वालिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है प्रॉपर इंग्लिश में पढ़ने से। सो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और जैसा सभी बच्चों आप लोग जानते हैं कि UGC net का पूरा जो कोर्स है that is from unit 1 to unit 10। But today the first chapter, the first session which I always take, जो हम हमेशा लेते हैं, that is always on the Anglo Saxon period और एंग्लो सैक्सन लिटरेचर। क्योंकि एंग्लो सैक्सन लिटरेचर को बिना बताए अगर हम यूनिट 1 में चले जाते हैं डायरेक्ट तो बहुत कुछ आपसे छूट जाता है जो कि आपको आगे चल के दिक्कत दे सकता है। सो ड्रामा से तो हम शुरू करेंगे यूनिट 1 से, जो आपका कोर्स है NTA का, लेकिन उससे पहले एक इंट्रोडक्शन क्लास बहुत ज़रूरी होती है कि कैसे हमारा इंग्लिश लिटरेचर की उत्पत्ति हुई, कैसे हम लोग आगे बढ़े और ये एंग्लो सैक्सन लिटरेचर क्या है। कि जब भी हम एक यूनिट्स को ख़त्म करेंगे उसके बाद एक स्पेशल MCQ session हम लाएंगे, जिससे कि आपके जो माइंड की परफॉर्मेंस है, आपका जो मेंटल लेवल है और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता जाएगा यूनिट वाइज MCQs करने में। यद्यपि कि आपको टेस्ट सीरीज भी एप्लीकेशन पे मिलेगा, लेकिन हम MCQs अपने तरीके से भी आपको कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहला chapter, that is Anglo Saxon literature. बच्चों, अंग्रेजी साहित्य जो है, जो शुरू हुआ वो एक्चुअली शुरू हुआ एंग्लो सैक्सन लिटरेचर के नाम से, और इसीलिए हम कहते हैं they can be called as the forefathers of English literature. जैसे हम कहते हैं कि हमारे बाबा ये थे, पर बाबा ये थे, जो ग्रैंड पेरेंट्स ये थे। In the same way English literature actually started with the Anglo Saxon literature so that they may be called as the forefathers of English literature. और ये जो लोग हैं ना एंग्लो सैक्सन लिटरेचर के, ये पूरा बच्चों एक ग्रुप है, और वो ग्रुप किस चीज़ का है, इनको कहते हैं हम Germanic peoples. This is a group of Germanic peoples who, जो लोग 5वीं शताब्दी से 5th century to the time of Norman conquest. Norman conquest कब हुआ था शायद आपको पता होगा, 1066। So this group of Germanic people who from the 5th century to the 1066 inhabited, आ गए, इन्होंने टेरिटरीज के ऊपर राज्य किया, they ruled, and that is why they are today part of the England and Wales. इसीलिए ये जो जर्मेनिक पीपल है ये कहाँ के पार्ट हो गए, कहाँ के किस एरिया में छा गए ये, इंग्लैंड और वेल्स के। Moreover students, the Anglo Saxon जो वर्क्स हैं इनके, These works of the Anglo-Saxon, they actually include, ये क्या क्या इंक्लूड करते हैं इसमें, like you can say epic poetry. Epic आप समझते ही हैं, मॉक एपिक भी आपने पढ़ा होगा, एपिक जिसकी नेशनल इंपॉर्टेंस होती है। तो बहुत सारे ऐसे वर्क्स हैं इसमें इस पीरियड के जो इंक्लूड करते हैं एपिकल वर्क्स में। और एपिकल वर्क्स का एक इंपॉर्टेंट नाम हम बता रहे हैं आपको, Beowulf. You must have heard the name of Beowulf. और ये बियोवुल्फ एक ऐसा एपिक है जिसने एक नेशनल लेवल, नेशनल एपिक का स्थान लिया है। कहाँ पे? ब्रिटेन में। It has achieved a national epic status in Britain. And the Anglo-Saxon Chronicle, आप लिख सकते हैं the Anglo Saxon Chronicle is basically a collection, collection means जमा पूंजी, of early English history. The Anglo-Saxon Chronicle is what? It is basically a collection of early English history. For example, you must have heard the name of the poem Caedmon's Hymn. Caedmon ने जो पोएट था उसने एक हिम लिखा था, कब? From the 7th century. And this Caedmon's hymn is supposed to be the oldest, सबसे पुराना सर्वाइविंग इंग्लिश टेक्स्ट है इंग्लिश में, जो जिंदा है, मतलब जो कहीं से डिस्ट्रॉय नहीं हुआ है। और बहुत सारा बच्चों इसके साथ साथ मैन्युस्क्रिप्ट्स, हाथ से लिखा हुआ लेखन हमको मिला है from the 600 year Anglo Saxon period. और ज़्यादातर जो उसमें लिखा गया है वो लास्ट 300 ईयर्स के, and that is the 9th to the 11th century. और किन किन लैंग्वेजेस में? लैटिन में एंड इवन the vernacular. बच्चों आपने नाम सुना होगा किंग एल्फ्रेड का। So King Alfred he noted that कुछ लोग ने लैटिन सीखा, while very few could read Latin, लेकिन ज़्यादातर लोग ने क्या पढ़ा? ओल्ड इंग्लिश पढ़ा। Few could read Latin no doubt, but mostly people could read the old English. And so King Alfred ने प्रपोजल दिया कि स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहिए ओल्ड इंग्लिश, और जो इसमें एक्सेल करेंगे, those who will excel would go on to learn Latin. First they should start with the old English. The moment they get excel in that field, they would go for learning Latin. Clear? और इस तरीके से क्या हुआ, in this way many of the texts that have survived, जो जिंदा रह पाए, have a very typical reading and study oriented text. और आपको जान करके इस बात की खुशी होगी कि लगभग 400 सर्वाइविंग मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं which contain the old English text.
And in 400 में से students 189 of them they are considered the major text. And these manuscripts have been highly highly prized by the collectors जिन्होंने कलेक्ट किया since the 16th century, both of their historic value, एक तो उसका साहित्यिक हिस्टोरिक वैल्यू है, and for their aesthetic value, जो हमें दिखता है, सुनाई पड़ता है, हम उसको फील करते हैं, उसकी वैल्यू में और उसके डेकोरेटिव एलिमेंट्स में। So there are many things which make them priceless. Fine. So ये हो गया। उसके बाद आपने देखा होगा कि there were two other languages in Anglo Saxon era, और वो जो टू अदर लैंग्वेजेस हैं स्टूडेंट्स, दोनों आप जानते होंगे, एक लैटिन है और एक ग्रीक है। Latin was spoken by the church related clergymen and Greek by the people who were rich and royals. And then the Old English began. और अगर हम थोड़ी सी स्मॉल हिस्ट्री की बात करें, इतिहास की बात करें, जो शायद आपको अच्छा भी लगेगा, जानकारी की जरूरत है कि according to Saint Bede, Saint Bede का नाम सुना होगा आपने, BEDE। According to this honourable Saint Bede, the Anglo-Saxons were the descendants of the three different Germanic peoples. ये किसके उत्तराधिकारी थे? ये तीन डिफरेंट जर्मेनिक लोगों के उत्तराधिकारी थे। एक थे एंगल्स, एक थे सैक्सन्स और एक थे ज्यूट्स। इन तीनों के उत्तराधिकारी थे, डिसेंडेंट्स थे। One the Angles, the Saxons as well as the Jutes. Fine, so this is of importance. हम आपको बच्चों उतना ही पढ़ाएंगे जितना बहुत इंपॉर्टेंट है इस सेशन में जानना, अदरवाइज इसका जो हिस्ट्री है वो बहुत बड़ा है। लेकिन अब ugc net के ट्रेंड्स में ये क्वेश्चंस पूछे नहीं जाते, ना पूछे जा रहे हैं पिछले कई कई वर्षों से, इसलिए इसमें परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Just a little information is important for every English student. That is why I am giving you this basic session of Anglo-Saxon period. Now students, I am going to inform you, to give you a knowledge regarding more of this period, and that is the history of Britain prior to, prior means पहले, to the arrival of Anglo-Saxon period. Anglo-Saxon से आने के पहले का history of Britain हम आपको बताने जा रहे हैं, जिसको कि पहला हम कहते हैं the Celtic period. Now in this Celtic period you have to understand that Britain was actually originally inhabited, inhabited मतलब कौन रहता था, तो they were inhabited by the Celtic Britons. और ऐसा विश्वास है, ऐसा माना जाता है that these Celts, ये जो सेल्ट लोग हैं, ये इंग्लैंड में आए अराउंड 500 BC। और कहाँ से आए स्टूडेंट्स? सदर्न यूरोप से आए।
बोलते क्या थे? Celtic, they spoke Celtic, और they are considered to be the original inhabitants of the Britain. तो ये तो हो गया कि ब्रिटेन के बारे में कि जो ओरिजिनली इनहेबिटेड होते थे बाय the Celtic Britons, पहला पॉइंट। दूसरा point, Celtic tribes. Celtic tribes में दो लोग आते हैं, एक है ब्राइथॉन्स, एक है ब्राइथॉन्स, या कह सकते हैं इनको स्पेलिंग अलग है, ब्रीथॉन्स, एक ही बात है। ये लोग कौन थे? ये इनहेबिट करते थे the present day Britain, जो हम प्रेजेंट डे ब्रिटेन देख रहे हैं, एंड इवन the Gales, इसमें भी स्पेलिंग दो प्रकार से होती है, ऐसे Gaels. These inhabit the present day Ireland and some parts of the Scotland. Clear? They also spoke the Celtic language like Welsh, like Irish, Cornish and even some Scottish Gaelic. Now, these people who were Celts, they basically lived, कहाँ रहते थे? They lived in closely tied clans and were mostly hunters. ज़्यादातर इसमें शिकारी थे और ज़्यादातर किसान थे। And that is why this was an Iron Age period. क्या कहते थे इस पीरियड को? An Iron Age period. Fine. So ये एक आपका इंपॉर्टेंट नॉलेज का बेस हो गया। इसके बाद हम आपको एक पॉइंट और बताएंगे, उसको कहते हैं the Druids, DRUIDS, the Druids. ये बेसिकली सेल्टिक पीरियड जो है 750 BC से 1200 BC continued है। उसमें एक ये टर्म आता है ड्रूइड्स। इसमें समझने की बात यह है कि जो सेल्ट्स हैं, these Celts were led by these people Druids, and these were the members of the high ranking professional class in the ancient Celtic culture में, and they were in authority, अपने आप में एक अथॉरिटी थे, खास तौर से उन डिसिप्लिन्स में जिसको हम कहते हैं लॉ में उनका एक कमांड था, उसके बाद पॉलिटी में था, लॉ, पॉलिटी, मेडिसिन, हिस्ट्री, इन सब डिसिप्लिन्स में उनका अपना एक अथॉरिटी था। And these Druids they helped in resolving the people's issues. लोगों के जो शिकायत थे, लोगों के जो इश्यूज थे, उनको बहुत अच्छे से रिजॉल्व करते थे। और ये जो लोग हैं स्टूडेंट्स, बच्चों, ड्रूइड्स, ये ज़्यादातर याद किए जाते हैं एज प्रीस्ट।
They are remembered as priests. Why? Because they were those people who administered sacred rituals. जैसे हम लोग अपने घर परिवार में पंडित जी को बुलाते हैं डिफरेंट डिफरेंट रिचुअल्स कराने के लिए, तो हम उनको याद करते हैं। So these druids were basically remembered as priests for the sacred rituals. Now one thing more about these druids. Druids they actually they preserved समझते ही होंगे आप, बचा के रखना। They preserved क्या क्या? They preserved the myths, mythologies जिसको कहते हैं। They preserved the legends, they preserved the history, they preserved the polity, and not least but not last, law. So these were the few details of this period. Now the next point is even more important, and that is known as the Romans. बहुत ध्यान से इसको समझिएगा। इसको पढ़ाने के बाद हम लोग सीधा फिर आ जाएंगे एंग्लो सैक्सन लिटरेचर पे या पीरियड पे। रोमन्स की बात करें तो रोमन्स लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया था क्रिश्चियनिटी, they accepted Christianity, और जब एक्सेप्ट कर लिया तो इन्होंने उसको इंट्रोड्यूस किया। And these people who accepted Christianity, they introduced it to Britannia. मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, these people accepted Christianity, और एरो का मतलब समझिएगा इंट्रोड्यूस किया। इंट्रोड्यूस किया किसको? ब्रिटानिया को। And they referred to the island Britannia. Now what happened is that role of Christianity, जो क्रिश्चियन ईसाई धर्म का जो रोल था, कहाँ पे? लोगों को सिविलाइज करने में, उनको अच्छा बनाने में, उसको उनको एक पुरुष बनाने में, उनको एक सिविलाइज सोसाइटी बनाने में, they basically उन्होंने क्या किया कि जो लोग फेरोसिटी वाले थे, फेरोशियस थे, गुस्सा था, उनको ठंडा किया, उनको सॉफ्टन किया। The role of Christianity in civilizing the people was that they softened the ferocity of people and thereby they improved the conduct of the people, of the faithful people. Now, Roman का जो कंट्रीब्यूशन था, Roman Roman contribution was mainly through three things, तीन चीजों से था। अब देखिएगा, पहला था आर्किटेक्चर से, आर की ऐसे कर देते हैं एरो, पहला कंट्रीब्यूशन आर्किटेक्चर, दूसरा कंट्रीब्यूशन स्टूडेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर, और तीसरा था the art of warfare. इस पे भी क्वेश्चंस बना सकते हैं हम लोग उसके लिए, ऑप्शन के लिए। फाइन। Now एक पॉइंट इसमें आता है downfall of the Roman Empire. तो ये जो रोमन एम्पायर था students, this rule ended in England as Rome was under the attack of the northern Germanic barbarian invaders, जिनको हम कहते थे वैंडल्स। यहां लिख देता हूं मैं VANDALS। फिर से मैं इसको रिपीट करता हूं स्टूडेंट्स कि किस प्रकार से रोमन एम्पायर का डाउनफॉल हुआ। The Roman rule ended in England as Rome जो था that was under the attack from the northern Germanic barbarian invaders known as Vandals, and the Roman troops were called home, उनको घर बुला लिया गया। किस लिए? To defend their homeland in 407, कि भैया आके अपने घर की सुरक्षा करो 407 में। Fine. So these were the minute or you can say preliminary important things to be noted down in your mind, in your memory, in your subconscious, so that as a scholar of English literature, these things are very much required. Otherwise, बहुत बहुत matter content आपको इस पे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है बच्चों। Now, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, कुछ हमारी PDFs, PPTs बनी हैं जिसमें आपको देखा होगा the Anglo Saxon conquest. Now एक बहुत सिंपल सा सवाल है, who were these Anglo Saxons बच्चों? तो इसका आंसर क्या होगा? वो कौन लोग थे? They were basically tribesmen, they were even fishermen, मछुआरे थे, फार्मर्स थे, and these people, these Anglo Saxons, they drove the Celts to their own periphery. Periphery मतलब होता है अपने अपने एरिया में। और जैसा मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले पढ़ाया भी था कि ये जो सेल्ट्स थे इन्होंने क्रिश्चियनिटी को ले लिया, एंड विद देम, उनके साथ, when they were driven out, जब उनको भगा दिया गया था by the Anglo Saxons. And The Anglo Saxon life की बात करें, सोशल स्ट्रक्चर की बात करें, तो जो किंग चोजन होते थे they were by the council of the elders and each community, her community के पास चार डिस्टिंक्ट क्लासेस होते थे। फाइन। उसके बाद पहला होता था hereditary class of the warring warlords who owed their position to the king. दूसरा free men, they were allowed to own land, जमीन आप ले सकते थे और व्यापार कर सकते थे। दूसरा thanes, this means that the early barons who came under this class, and the lower class means the ceorls or the serfs, servants, जो काम करते थे किसके लिए, in the land in return for military protection. And the lowest rank था thralls, या कह सकते हैं सेवक, slaves, who were usually the military prisoners, उनको बंदी किया जाता था। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हमने आपको बता दिया कि शायद आप कभी याद रखें तो अच्छा रहेगा। Now Anglo Saxon kingdoms के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए कि एंग्लो सैक्सन किंगडम्स के अंतर्गत कौन कौन से देश, कौन कौन से राज्य आते हैं। तो आप देख रहे होंगे Ireland, Scotland, Northumbria, Danelaw, Wales, Mercia and Wessex. इनमें आयरलैंड, स्कॉटलैंड, वेसेक्स बहुत कॉमन है और बहुत नोन है। Now we talk about a great name जो बहुत पॉपुलर है और अक्सर बच्चे भी पूछा करते हैं कि वाइकिंग्स कौन है भैया ये, who are the Vikings, 407 to 499। So basically ये जो वाइकिंग्स हैं, they were basically the invasion in Britannia को किसने किया था? वाइकिंग्स ने किया था। और कहाँ से किया था? फ्रॉम नॉर्दर्न यूरोपियन मेनलैंड, जिसको हम कहते हैं Scandinavia. And these Vikings basically you can say, इनको कहा जा सकता है they were more of raiders, जिन्होंने बहुत सारी मोनेस्ट्रीज को अटैक करते चले गए, गांव को अटैक किया। As monasteries, besides we know that they are temples of education, they are seats of learning, they were also, वो क्या थे, वो एक स्टोर हाउस भी थे। किस चीज के? हिस्टोरिकल आर्टिफैक्ट्स के एंड ऑपुलेंस के, इन चीजों के भी बहुत थे, इसलिए इनको कहा जाता है रेडर्स। और ये जो इन्वेडर्स थे स्टूडेंट्स, इन्होंने अपनी रेडिंग को, रेड को कंटिन्यू किया even during the Anglo Saxon period. And as I have told you about the King Alfred, the famous Anglo King Alfred the Great जिसको हम कहते हैं, उसने रेजिस्ट किया their invasion considerably. कई बार इनके इन्वेजन्स को उसने रेजिस्ट किया and the Vikings eventually left Britannia in 954। Finally वो छोड़ के चले गए आफ्टर their last king. जो लास्ट किंग था उसका नाम था एरिक हेरेल्डसन, जब वो मारा गया। एंड इवेंचुअली अंतोगत्तो कह सकते हैं, the Vikings were driven out by the Britons. Britons ने इनको फाइनली भगा दिया।
Now we will talk about the Anglo-Saxons, that is 449 to 1066. ये कौन थे? Who were these people? This term Anglo-Saxon, students, they refer to four Germanic tribes which came to the British Isles from the modern day Denmark and northern Germany. इसको नोट कर लीजिएगा, the Angles, the Saxons, the Jutes and एक और था, शायद आपको नाम नहीं पता होगा, the Frisians, Frisians। चार थे, the Angles, the Saxons, the Jutes and the fourth is the Frisians, Frisians. And so this the Angles as well as the Saxons, they were the most powerful Germanic tribes to conquer Britannia, जैसा मैंने बताया था, और सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया to the development of Angleland, जिसको बाद में इंग्लैंड हो गया और आज के समय में इंग्लैंड है। पहले एंगलैंड, फिर इंग्लैंड एंड then England. इसलिए इस पीरियड को हम क्या कहते हैं? Anglo Saxon period. Now जैसा आप देख पा रहे होंगे, जो एंगल्स हैं they claimed areas in the east, Saxons in the south, Jutes small portions in the south and the Frisians any patch of land they could find and disperse throughout the country. कोई भी जगह पा गए and they dispersed themselves in throughout the country. And अगर हम आज की बात करें, the modern day English, जो जिसकी रूट्स, जिसकी जड़ें जो है कहाँ हैं? In the old English which was spoken by the Anglo-Saxons. English therefore students is called a Germanic language. आज के समय में इसकी बहुत ज़बरदस्त सिग्निफिकेंस है और जो ओल्ड इंग्लिश है, it became basically the Middle English somewhere around 1100 AD and Middle English became Modern English around 1500 AD, जो शायद आपने अपने BA MA में पढ़ा होगा अगर आपको history of english literature से थोड़ा सा झुकाव है, थोड़ा सा उसमें प्रेम है। आपको याद होगा कि शेक्सपियर ने बहुत सारी प्लेज लिखी थी मॉडर्न इंग्लिश में। Beowulf was written in Old English. The Anglo-Saxon even they try to make their way towards the periphery, to the regions like Wales, England, Scotland, और बहुत सारी मदद किया किसको बचाने के लिए? To preserve the Celtic languages of Cornish, Welsh, Irish and even Scottish Gaelic. Students, हम आपको बताने वाले हैं कुछ फैक्ट्स के बारे में, कुछ सच्चाइयों के बारे में regarding the Anglo Saxons. The Anglo Saxons, some Facts. पहला स्टूडेंट्स, अगर हम समझें फैक्ट्स को तो इसमें पहली बात समझने की है हियार्कियल स्ट्रक्चर। हायरार्की तो समझते होंगे, हियार्कियल स्ट्रक्चर, यस, जिसमें किंग आता है, and king, who is king? The benefactor of his subjects, अपनी प्रजा का रखवाला। उसके बाद इसमें मैं लिख देता हूं किंग। उसके बाद जैसे आपने पढ़ा होगा मैकबेथ में then of कॉडोर, किंग के जो वॉरियर्स होते हैं उनको थेन्स कहते हैं। और तीसरा होता है सब्जेक्ट्स, सब्जेक्ट्स मीन्स प्रजा। तो हियार्कियल स्ट्रक्चर क्या हो गया बच्चों? पहले किंग हो गया, फिर थेन्स हो गए, फिर सब्जेक्ट्स हो गए। Now second point is that the Anglo Saxon जो रिलीजन है, they actually followed paganism. Paganism आपने वर्ड सुना होगा, PAGANISM। So the Anglo Saxon का जो रिलीजन था, the religion they followed paganism and they had different gods, अलग अलग भगवान थे for different things and different regions. और उनका एक बहुत ही प्रबल विश्वास था, भाग्य में था। They had a strong belief in fate. Moreover उनके जो प्रोमिनेंट गॉड्स थे, जैसे हम लोगों के भी होते हैं, सभी के होते हैं, the god of war and sky, the chief of gods was known as Woden, W-O-D-E-N. Then there was a god known as Freya, F-R-I-A, yeah, you can say Freya. Woden's wife का नाम था Freya, and the goddess of the home. Yes. बाद में later on the names of the days of the week, हफ्ते, एक हफ्ते में जो डेज होते हैं उनके जो नाम थे, they were derived from the names of the Anglo Saxon god. जैसे हमारे यहाँ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, इसी प्रकार उनके जो हफ्ते के दिन होते थे, they were derived from the names of the Anglo Saxon gods. अब अगर हम बात करें 597 में, in 597 students the Roman cleric जिसका नाम था Saint Augustine, this is a very important fact students, Saint Augustine जब इंग्लैंड में अराइव हुए, then he was able to convert King Ethelbert of Kent and this led to the whole kingdom being converted. पूरा किंगडम की किंगडम कन्वर्ट हो गया। तो फिर क्या हुआ, जो चर्चेस थे they promoted peace, चारों तरफ चमन, अरे अमन, पीस, और एक दूसरे से लोगों ने हेल्प करना शुरू कर दिया, चर्चेस को यूनाइट करना शुरू किया, लोगों को यूनाइट किया, and also helped bring education, शिक्षा को ले आए और रिटन लिटरेचर को ले आए, लिखी हुई लिटरेचर। सो जो मॉन्क्स होते थे, they often worked as trying to write works by the hand, by scribbing, and there were some important buildings also of that age. एक का नाम था the Mead Hall.
The MEAD Hall. This was a very good known name which was built like a large wooden structure where the king lived. जहाँ पे राजा रहता था वहाँ पे अपनी कोर्ट सभा को लगाता था, अपनी पार्टीज करते थे, and it was a major center of the Anglo-Saxon culture. तो ये याद रखिएगा, the Mead Hall was important. Now there is something to know about the role of church और कुछ important literary personalities. हुआ क्या कि जो चर्च थे, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है, हमने अभी आपको बताया, इन्होंने चर्चेज ने पीस को प्रमोट किया, लोगों को, इंग्लिश पीपल को यूनाइट किया, इन्होंने एजुकेशन को ले आए, रिटन लिटरेचर को ले आए, मॉन्क्स ने लिखना शुरू किया, हाथ से लिखना शुरू किया, बहुत सारी मेहनत किया। And then we saw some literary personalities, and in this you will find some names like Caedmon. Who was Caedmon, students? He was a shepherd. And yes, the earliest known English poet, सबसे पुराना English poet अगर कोई जानकारी में आया था तो he was Caedmon. इन्होंने लिखा था Caedmon's Hymn. आपको याद होगा मैंने शुरुआत में ही लेक्चर में Caedmon Hymn का जिक्र किया था। उसके बाद वेनरेबल बेड, इसका भी मैंने जिक्र किया है, आपको बताया भी था बेड के बारे में, the father of English history. He wrote the Ecclesiastical History of the English People, ये पूछा भी गया था कई बार एग्जाम में, which narrates the accounts of the Anglo-Saxon times. Then we have the Cynewulf, जिन्होंने एक्सेंशियल लिखा है, the Legend of Saint Julian लिखा है, फेट ऑफ the apostles लिखा है, और भी बहुत कुछ लिखा है। इसी तरीके से ये इंपॉर्टेंट नेम्स हैं जो आपको जानकारी में रखने हैं। Now there you will find next some of the characteristics. अगर हम कोई भी एज पढ़ते हैं, आगे भी हम बहुत सारी एजेस पढ़ेंगे, तो हम पढ़ाएंगे आपको कि इस एज की क्या कैरेक्टरिस्टिक थी। तो एंग्लो सैक्सन पोइट्री की कैरेक्टरिस्टिक थी एलिटरेशन, जो कि काफ़ी समय तक आगे पोएट्स ने इसका इस्तेमाल किया है, बाद में जाकर के ये ख़त्म हुआ। तो एंग्लो सैक्सन पोइट्री का जो पहला फीचर था that was alliteration, जिसमें क्या होता है, जैसे हम हिंदी में आपसे कहें, हिंदी में आप जल्दी समझ जाएंगे, चाचा ने चाची के चम्मच से चाचा ने चाची के चम्मच से चटनी चटाई। तो देखिए चा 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 वर्ड आ गया ना। इसी तरह इंग्लिश में there are many alliterations, poems भी लिखी जाती हैं, बहुत सारे प्रॉवर्ब्स भी हैं एलिटरेटिव मूड में। आपको एग्जाम्पल सामने दिख रहा होगा, Sally sells she sells by the sea shore. तो the repetition of the same letter Same sound at the beginning of the words for some poetic effect is known as alliteration. इसके बाद एक और आया सेजोरा। सेजोरा भी आपने पढ़ा होगा, जब किसी लाइन में पॉज आ जाता है, जैसे आपने पढ़ा होगा सोनेट में वोल्टा होता है, सेजोरा होता है। तो एंग्लो सैक्सन पोइट्री में you will find caesura, means की लाइन जब लिख रहे हैं तो उसमें पॉज आ जाएगा, तो when a pause comes it is called caesura. Fine. एक आप नहीं जानते होंगे, जरा से मैं आपको लिख के बताता हूं। एक चूंकि पढ़ाते पढ़ाते मुझे एकदम से याद आ गया तो मैं आपको बता देता हूं। The good knowledge you have, it will be always wonderful. ये वर्ड है kenning students. What is kenning? ये भी एंग्लो सैक्सन पीरियड का एक डिवाइस था। It is basically a stylistic device, एक बहुत ही स्टाइलिस्टिक डिवाइस है जो कि एंग्लो सैक्सन पोइट्री में इस्तेमाल की जाती थी, एंड which is defined, इसको हम कैसे परिभाषित करते हैं, as a two word phrase, two word phrase which describes words through metaphors. दो शब्द का फ्रेज जो डिस्क्राइब करता है वर्ड्स को, किसके हेल्प से, मेटाफर्स के हेल्प से, and which also acts as a kind of riddle, जो कि रिडल का भी काम करता है, as it describe someone और समथिंग इन कंफ्यूजिंग डिटेल, कि किसी को डिटेल समझाने में कंफ्यूज कर रहा हो। जैसे एक एग्जाम्पल लें हम कैनिंग में, व्हेल रोड फॉर एग्जाम्पल। अब व्हेल तो आप समझते हैं ना, बड़ी समुद्र में जो मछली मिलती है उसको व्हेल रोड कहते हैं। अब देखिए ये टू वर्ड्स हैं, व्हेल रोड, यहां पे इसका क्या मतलब हुआ, whale road means this is representing sea, समुद्र को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल देते हैं हम आपको, breast hoard, HOARD, breast hoard which represents, breast means heart, so this is called kenning, Anglo Saxon stylistic device है। इसके बाद आपने देखा होगा एक टर्म है ओरैलिटी। ओरैलिटी में क्या होता है कि ज्यादातर Anglo Saxon poetry it was circulated through word of mouth. जैसे आप तारीफ करें या किसी की बुराई करें, वर्ड ऑफ माउथ जल्दी फैलती है। सो ओरैलिटी मीन्स कि this was a device through which most of the Anglo Saxon poetry was circulated through word of mouth by scopes which were professional minstrels. Fine. Now, you will also see that the important Anglo-Saxon works, they are divided into three parts. The first part is pagan poetry, elegiac poetry and Christian poetry.
अब मैं आपको समझाता हूं कि ये जो पेगन पोइट्री होती है, इसमें एग्जाम्पल आप समझिए बियोवुल्फ। एंड बियोवुल्फ सबसे पुरानी जानकारी में आने वाली अंग्रेजी एपिक थी, इंग्लिश की एपिक थी, the most earliest known English epic which recounts the story of the legendary pagan, and the name of the hero is in itself the title of the epic, which is Beowulf. Now, what is this Beowulf about? The legend of Beowulf. पहले UGC net में आप देखेंगे बहुत साल पहले क्वेश्चंस आया करते थे, जो अब ट्रेंड खत्म हो गया है। इसीलिए मैंने आपको शुरुआत में बताया कि नॉलेज is important, यद्यपि कि इसमें से क्वेश्चंस ना आए, लेकिन ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट UGC में नेट रूल है नहीं कि वो चाहे उनकी मर्जी है वो दे दें। So what happens with this heroic, this legend of Beowulf, ये जो Beowulf है, this heroic Beowulf, he travels to the land of the Danes. किसके राज्य में चला जाता है? डेन्स के। And to help the Danish king Hrothgar fight the monstrous Grendel. एक बार पूछा गया था इसमें मॉन्स्ट्रल ग्रेंडल कौन है, ग्रेंडल कहाँ पाया जाता है, तो ऑप्शन में था Beowulf. Now this Grendel's mother and a terrifying dragon. So this story was basically passed orally through Germanic tribes as in England by the Anglo-Saxons, and popular and became popular around the 8th century. So this story has basically a Christian flavor also, a pagan flavor also, as it was recorded by the Christian Anglo-Saxon around the 7th or the 8th century. इसके अलावा भी बहुत सारे पेगन पोइट्री आप पाएंगे, जैसे the flight of Finnsburg, Waldeyer, Widsith. Widsith भी पहले पूछा जाता था। एंड एलिजायक पोइट्री में की अगर हम बात करें तो उसमें आती थी the Ruin, the Wanderer, the Seafarer and Lays of Breeze. हमें आज भी याद है the wanderer और the seafarer को मैं क्लास में अपने ऑफलाइन में मैंने बहुत सालों तक पढ़ाया है, क्योंकि उस समय भी UGC net में ये क्वेश्चंस पूछे जाते थे। Now if I talk about students Christian poetry, Christian poetry की बात करें तो we have to study 3-4 things, that is the life of the saints, the Anglo Saxon Chronicle, where we talk about the battle of Brunanburh and the Battle of Maldon. So these all battles are important, though it is not very much important that you study in detail about it. Fine. So this entire session is, I have tried to wrap up on our study of Anglo-Saxon poetry, and in my next lecture we are going to start with the proper syllabus of the UGC NET Drama 1, get into more interesting details regarding the Regarding the unit-wise history of English literature and trying to unravel portions, things of your net eccentric details, wherein you will be getting my 25 years of experience, and it will be really very helpful for you to make your career, to make yourself a very good scholar in English. Till then, goodbye.